जय श्री नीम करौली बाबा। बाबा नीम करोली को भक्त व उनके अनुयायी हनुमान जी का अवतार मानते थे, लेकिन नीम करोली बाबा खुद भी हनुमान जी की पूजा करते थे। उन्होंने हनुमान जी के कई मंदिर भी बनवाए। जब कोई भक्त नीम करोली बाबा के पैर छूता तो बाबा पैर छूने से मना कर देते और कहते, पैर छूना ही है तो हनुमान जी के छुओ। नीम करोली बाबा भले ही आज जीवित नहीं है, लेकिन उनके भक्त श्रद्धापूर्वक उन्हें मानते हैं। बाबा अपने अलौकिक रूप में भक्तों के बीच हमेशा विराजमान रहते हैं। उत्तराखंड के नैनीताल के पास कैंची धाम में बाबा नीम करौली जी 1961 में पहली बार यहाँ आए और उन्होंने अपने पुराने मित्र पूर्णानंद जी के साथ मिलकर यहाँ आश्रम बनाने का विचार किया था। बाबा नीम करौली ने इस आश्रम की स्थापना 15 जून 1964 में की थी। 15 जून को देवभूमि कैंची धाम में मेले का आयोजन होता है। इस धाम में बाबा नीम करौली जी को भगवान हनुमान का अवतार माना जाता है। देश विदेश से हजारों भक्त यहाँ बाबा जी का आशीर्वाद लेने आते हैं। बाबा के भक्तों ने इस स्थान पर हनुमान का भव्य मंदिर बनवाया। यहाँ पांच देवी देवताओं के मंदिर हैं। इनमें हनुमान जी का भी एक मंदिर है। बाबा नीम करोली जी हनुमान जी के परम भक्त थे। बाबा जी की कृपा आप सभी पर हमेशा बनी रहे। जय श्री बाबा नीम करौली जी।